दोस्तों, आज की संडे वीडियो आपके लिए बेहद खास होने वाली है। देखा जाए बहुत से ऐसे विद्यार्थी हैं जिन्हें संडे वीडियो का इंतजार रहता है, क्योंकि संडे वीडियो से ही उनको कई सारे सवालों के जवाब मिलते हैं। आप में से कई सारे विद्यार्थी हैं जो हमारी यूट्यूब कम्युनिटी में अपना जो कमेंट करके अपने सवाल पूछते हैं और उन सभी सवालों के जवाब के साथ मैं आता हूँ संडे वीडियो में। तो दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त raj sharma। अगर चैनल पर नए हैं, अभी तो चैनल से जुड़े नहीं है, तो भाई किस चीज़ का इंतजार, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और, और बेल आइकन ऑन कर देना ताकि आपको जो है हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलो दोस्तों, ज़्यादा समय नहीं लेते हुए शुरू करते हैं आज की संडे वीडियो, आपके सवाल हमारे जवाब। पहला सवाल जो कि हमारा बनता है द डिसास्टर, इनका सवाल बनता है ओएमआर शीट में अगर भूल कर क्वेश्चन पेपर का कोड नंबर लिखना भूल गए तो क्या मेरा आंसर शीट रिजेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ देखा जाए, अगर देखा जाए आपकी जो मिस्टेक सिर्फ इतनी है कि आपने उसमें कोड वगैरह कुछ गलत डाला है तो अपना मेरे हिसाब से इतनी ज़्यादा दिक्कत वगैरह नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा अहम बात होती है उसमें आपका एनरोलमेंट नंबर, कि आपका एनरोल नंबर जो सही होना चाहिए, वो सबसे बड़ी बात होती है। बाकी अगर छोटी मोटी दिक्कत होती है तो वो चलो एडजस्ट हो सकती है, और बाकी इतना आपको टेंशन की ज़रूरत नहीं है। बाकी आगे अपना ध्यान रखिएगा। अगला सवाल जो कि हमारा बनता है अंशुल रुहेला, इनका सवाल बनता है सर NIOS टेंथ क्लास में मैथ में प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों में पास होना पड़ता है क्या, या दोनों को मिलाकर 33% लाने पड़ते हैं बस। तो यहाँ देखा जाए आपका सवाल मैं समझ चुका हूँ और मैं यहाँ पे आपको बता देना चाहता हूँ कि क्लास टेंथ में क्या है कि, कि आपके 33 मार्क्स आपके होने चाहिए। अगर आप सिर्फ थ्योरी से ही 33 या इससे ज़्यादा नंबर ले आते हैं तो भी आपको पास कर दिया जाएगा, और नहीं तो क्या है कि प्रैक्टिकल प्लस थ्योरी अगर आप जो है कम से कम 27 नंबर लेकर आते हैं कि प्रैक्टिकल में जो भी मार्क्स आए, थ्योरी में जो भी आपके मार्क्स आए, और इन दोनों मिला के आपके 27 नंबर आते हैं, प्लस आपके असाइनमेंट में 6 नंबर या इससे ज़्यादा नंबर आते हैं, तो इन तीनों मिला के आपको पास कर दिया जाता है। तो यहाँ देखा जाए असाइनमेंट देना कंपलसरी नहीं है, प्रैक्टिकल देना इतना कंपलसरी नहीं है। क्लास टेंथ में अगर आप थ्योरी में ही अगर आप 33 या इससे ज़्यादा नंबर लेकर आते हैं तो भी आपको पास कर दिया जाएगा। लेकिन अगर प्रैक्टिकल होता है, असाइनमेंट होता है, तो ऐसे पास होने के चांस आपके बढ़ जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमारे पास अगला सवाल जो कि हमारा बनता है बैन एफ ओ गेमर, इनका सवाल बनता है NIOS tenth class I am studying question 1 painting subject मैंने ले रखा है, क्वेश्चन 2 पेंटिंग का प्रैक्टिकल मैंने दे रखा है, अगर मैं थ्योरी एग्ज़ाम में फ़ेल हो जाता हूँ क्या मैं पास माना जाऊँगा, सर प्लीज़ रिप्लाई। तो यहाँ देखा जाए आपका सवाल समझ गया मैं। तो यहाँ देखा जाए आप ये जानना चाहते हैं कि मैं अपना प्रैक्टिकल दे चुका हूँ, अगर थ्योरी में कम मार्क्स आते हैं या फेल हो जाते हैं तो ऐसे में आपको पास किया जाएगा या नहीं। तो यहाँ देखा जाए कि आपका जो पेंटिंग का क्लास टेंथ में प्रैक्टिकल होता है 70 नंबर का, थ्योरी होती है यहाँ पे हमारा पर तीस नंबर की, और जिसमें क्या होता है कि छः नंबर तो यहाँ पे हमारा असाइनमेंट होता है, बाकी उसका एट्टी परसेंट करके चौबीस नंबर आपको थ्योरी में दिए जाते हैं। और तो यहाँ पे अगर प्रैक्टिकल में ही सत्तर में से ही आपको थर्टी थ्री ये सदा नंबर मिल जाते हैं तो भी आपको पास कर दिया जाएगा। जी हाँ, अगर थ्योरी में अगर फेल भी हो जाते हैं और प्रैक्टिकल में आपके थर्टी थ्री ये से ज़्यादा है तो आप पास है। उसके बाद यहाँ पे हमारा अगला सवाल जो कि हमारा बनता है जीतू रॉय, इनका सवाल बनता है sir N O S T M A Hindi या इंग्लिश में लिख सकते हैं। तो यहाँ देखा जाए आपका जो असाइनमेंट बनता है चाहे क्लास टेंथ या क्लास ट्वेल्थ जो भी आपके सब्जेक्ट बनते हैं तो वो आप किसी एक लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं, हिंदी या इंग्लिश। सपोज़ जैसे कि आपका सब्जेक्ट है यहाँ पर आपका जो है कि साइंस है, अब साइंस का जो असाइनमेंट है आप वो जो है अपना हिंदी में लिखें या इंग्लिश में लिखें, लेकिन आप दोनों को मिला के नहीं लिख सकते। ऐसा नहीं है कि उसमें आप जो एक दो क्वेश्चन हिंदी में कर रहे हैं, एक दो क्वेश्चन है उसमें आप इंग्लिश में कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं कर सकते। किसी एक लैंग्वेज में आपको असाइनमेंट पूरा करना है। हाँ, ये है जैसे कि आपके जो सब्जेक्ट बनते हैं जैसे कि हिंदी है, इंग्लिश है, मैथ है, साइंस है, होम साइंस है, कुछ ऐसे सब्जेक्ट है तो लैंग्वेज वाले सब्जेक्ट तो चलो क्लियर है कि आपको हिंदी या इंग्लिश वो तो लैंग्वेज है। अब यहाँ पे अपना देखा जाए मैथ है सपोज़, तो आप हिंदी में बनाओ या इंग्लिश में बनाओ, साइंस है चाहे हिंदी में बनाओ या इंग्लिश में बनाओ, या अपना होम साइंस है हिंदी में बनाओ या इंग्लिश में बनाओ, किसी एक असाइनमेंट को आपको जो है किसी एक लैंग्वेज में आप कंप्लीट बनाना है। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है कई सारे जो ज़रूरी लिंक मिल जाएगी, उनमें से एक आपको जो वीडियो मिल जाएगी अपना असाइनमेंट को लेकर, और उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ और असाइनमेंट भी आपको मिल जाते हैं जहाँ से उनको आप बना के अपने अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हमारे पे अगला सवाल जो कि हमारा बनता है माँ भक्ति क्रिएशन। तो माँ भक्ति क्रिएशन एक सवाल बनता है, मैं सीनियर सेकेंडरी में हूँ, चार विषय में दो हज़ार इक्कीस में प्रमोट हो गया था, तो इस बार मैंने home science and computer science का परीक्षा दे रहा हूँ। तो मेरा होम साइंस का प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों अच्छा गया, कंप्यूटर साइंस की तैयारी नहीं है तो मेरा रिजल्ट आएगा या नहीं, और कंप्यूटर साइंस अगर रुकता है तो फिर क्या होगा, कृपया मेरा सवाल जवाब दे, धन्यवाद। तो यहाँ देखा आपका सवाल समझ गया। पिछले साल दो हज़ार इक्कीस में लॉकडाउन था, उस वजह से आपके चार सब्जेक्ट क्लियर हो गए। इस साल आपके दो सब्जेक्ट है, एक आपका यहाँ पर अपना बनता है जो है होम साइंस और एक आपका बनता है कंप्यूटर साइंस। तो यहाँ देखा जाए दोनों में से एक क्लियर होना ज़रूरी है। इन केस अगर कंप्यूटर साइंस में फेल भी हो जाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अगर होम साइंस क्लियर हो जाएगा तो पास हो जाएंगे, तो भी आपको पास कर दिया जाएगा, क्योंकि पास होने के लिए पांच सब्जेक्ट ज़रूरी होते हैं जिसमें कम से कम एक लैंग्वेज होना ज़रूरी है और मैक्सिमम दो ही लैंग्वेज काउंट होती है। तो यहाँ देखा जाए कि कंप्यूटर साइंस या होम साइंस दोनों में से कोई एक भी क्लियर होगा तो भी आपको पास कर दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर हमारे पास अगला सवाल जो कि हमारा बनता है टैग की बात। इनका सवाल बनता है सर जी जैसे कि हमने पेपर दिया फिर भी पाँच दस नंबर से रह रह रहे हैं तो फिर TMA बाद में दे के पास हो सकते हैं। जैसे पेपर अप्रैल में हुए, TMA अक्टूबर सेशन में जमा किया तो रिज़ल्ट अपडेट हो जाएगा। तो यहाँ देखा जाए कि आपका सवाल समझ पा रहा हूँ कि जैसे भी आपके एग्ज़ाम चल रहे हैं और यह है कि अगर आप जो है पास हो जाते हैं अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पे हमारा पर TMA देना अभी तक कंपलसरी नहीं है। लेकिन किसी सब्जेक्ट में अगर आप दो चार पाँच छः नंबरों से अगर रह जाते हैं तो ऐसे में आप जो है अपना अर्जेंट वाला अपना पेमेंट करके, जो कि लगभग पंद्रह सौ पचास रुपये के आसपास की पेमेंट जाती है एक असाइनमेंट की, वो पेमेंट करके प्लस असाइनमेंट दे के आप जो है उस सब्जेक्ट को क्लियर कर सकते हैं। यानी कि ऐसे में अगर आप किसी सब्जेक्ट में दो चार पाँच नंबर से कुछ रह जाते हैं तो ऐसे में आपको जो है दोबारा एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिंपली उसका असाइनमेंट देकर आप पास हो सकते हैं। जी हाँ, अब बाकी अगर ये चाहते हैं कि भाई मुझे असाइनमेंट देना है और इन केस में सभी में रह जाता हूँ, तो आप अपना अक्टूबर जो सेशन बनता है उसके लिए असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं अपने स्टडी सेंटर जाकर। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला सवाल जो कि हमारा बनता है पीयूष सिंह, इनका सवाल बनता है एटीन को मेरा फिजिक्स का एग्ज़ाम था सर, मैं नहीं पाया हूँ तो क्या पाँच सब्जेक्ट मिलाकर पास कर दिया जाऊँगा? अगर पास नहीं किया जाएगा तो कब मैं फिर एग्ज़ाम दे सकता हूँ? तो यहाँ देखा जाए कि आपका सवाल समझ गया हूँ कि यहाँ पर अपना कुछ सब्जेक्ट है आपका वो शायद मिस हो गया है। तो यहाँ पर आपको मैं कहना चाहूँगा कुल मिला के पाँच सब्जेक्ट में पास होना ज़रूरी है, जिसमें मैक्सिमम दो ही लैंग्वेज काउंट होती है और कम से कम एक लैंग्वेज होना ज़रूरी है। अगर यहाँ पर इतना करके अगर आपके पांच सब्जेक्ट क्लियर होते हैं और जैसे फिजिक्स है या जो भी कोई सब्जेक्ट है वो छठा सब्जेक्ट है या सातवां सब्जेक्ट है तो वो एडिशन में आ जाएगा। अगर उसमें फेल भी हो जाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं, आपको पास कर दिया जाएगा। लेकिन इन केस अगर फिर भी अगर आप रह जाते हैं तो जैसे रिजल्ट आएगा तो रिजल्ट के एक या दो दिन बाद अपने एग्ज़ाम फ़ीस पे करके आप सितंबर अक्टूबर का एग्ज़ाम दे सकते हैं, या फिर अगर थोड़ा जल्दी है तो आप ऑन डिमांड एग्ज़ाम भी दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारा अगला सवाल जो कि हमारा बनता है रोहित राज, इनका सवाल बनता है सर अक्टूबर नवंबर 2021 का मार्कशीट नहीं मिला है अभी तक, क्या करें, प्लीज़ हेल्प सर। तो, तो यहाँ देखें अक्टूबर नवंबर में यहाँ पे आपका जो रिजल्ट आया था उसकी मार्कशीट वगैरह जो भी रिजल्ट वगैरह बनता है वो आपके स्टडी सेंटर पर पहुँच चुका है। जी हाँ, तो इसके लिए आपको अपना स्टडी सेंटर जाना होगा, अपना रिजल्ट का प्रिंट आउट लेके आईडी कार्ड है और आईडी कार्ड की फोटोकॉपी लेकर आपको अपना जाना होगा अपने स्टडी सेंटर। वहाँ जाएँगे तो वहाँ से आपको जो अपना आपका रिजल्ट वगैरह मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर हमारे पास अगला सवाल जो कि हमारा बनता है बैन एफ ओ गेमर, इनका सवाल बनता है सर मैंने अपना TMA नहीं जमा कराया है, अपना TMA जमा कराना चाहते हैं, कहाँ कैसे कब करवाए? रिप्लाई सर, क्लास टेंथ में मेरे पेपर चल रहे हैं अप्रैल 2022। तो यहाँ देखा जाए कि अभी तक आपने अपने असाइनमेंट सबमिट नहीं करे हैं, तो ऐसे में आपको मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि अभी आप जो अपना रिजल्ट आने दीजिए। रिजल्ट आने के बाद ही अपने असाइनमेंट सबमिशन के बारे में आप सोचिए। रिजल्ट आने के बाद जिस सब्जेक्ट में आप अगर रह जाते हैं, अगर रह जाते हैं किस सब्जेक्ट में, तो उसी सब्जेक्ट का असाइनमेंट आप सबमिट करिए अपने जो है स्टडी सेंटर या रीजन सेंटर। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज के संडे वीडियो से कई सारे विद्यार्थियों को हेल्प हुई होगी। और अभी भी देखा जाए कि कई सारे विद्यार्थी हैं जिनके कई सारे सवाल बनते हैं, तो आप यहाँ पे अपना जो सवाल है, हमारी जो यूट्यूब कम्युनिटी है Sharma Tech Learning Centre, वहाँ पे एक संडे पोस्ट किया जाता है। तो उस पोस्ट पे आपको अपने सवाल कमेंट करके पूछने हैं और उन सभी सवालों के जवाबों के साथ मैं आऊँगा अगले संडे वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। साथ साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कई सारे जरूरी लिंक मिल जाएंगे जो आपके होने वाले एग्जाम को लेके, अपने होने वाले रिजल्ट को लेके, कई चीज़ों को लेके आपकी हेल्प करते हैं। तो उन सभी लिंक को जरूर चेक कर लीजिएगा। तो चलो दोस्तों मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thanks for watching.